मेरे प्रिय कैडेट्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज दिनांक 2 मार्च 2021, आज के दिन हम जो है दसवीं कक्षा के अंतर्गत जो आपका पाठ्य पुस्तक है स्पर्श भाग दो के अंतर्गत पद्य भाग में से पाठ संख्या चार जो एक आधुनिक कविता है और उसका शीर्षक जो है मनुष्यता, आज हम रिवीजन के तौर पर जो है फिर से अध्ययन करेंगे। है मनुष्यता, इसके कवि मैथिली शरण गुप्त हैं। मनुष्यता यानी मैनहुड, ह्यूमैनिटी, इसके ऊपर बहुत ही सुंदर रूप से इसका वर्णन जो है मनुष्यता के बारे में मैथिली शरण गुप्त यहाँ पर किए हैं, जो स्वयं राष्ट्रकवि माने जाते हैं। इनके जीवन काल भी जो है स्वतंत्रता पूर्व से लेकर स्वतंत्रता मिलने तक जो भी कालावधि में इन्होंने राष्ट्र के संबंधित बहुत सारे कविताएँ लिखे हैं। हमने कवि परिचय, इनकी कवि परिचय के साथ साथ मनुष्यता में जो पहला कविता का पहला पंक्ति जो हमने उसका समग्र अध्ययन किया। अगली पंक्ति को पढ़ने से पहले हम थोड़ा बहुत पिछली जो पंक्तियों में कि जो पंक्ति में क्या कहा है उसके ऊपर थोड़ा प्रकाश डालेंगे। कवि पाठकों से संबोधित करते हुए कहते हैं कि मनुष्य जो है मरणशील है, यानी कभी ना कभी वो मरेगा, यानी एक ना एक दिन जब जन्म लेता है तो एक ना एक दिन उसका जो मरण है वह अवश्य है। इसीलिए कवि मैथिली शरण गुप्त मनुष्यों से कहते हैं कि मौत से मत डरिए, मौत म से मत डरिए ऐसे कहता है। कोई ऐसा महान और गौरवशाली काम करते करते मरने की भी बात कहते हैं जो आपको सुमृत्यु कहलाए, और ऐसी मौत की बिना यूँ ही मरना व्यर्थ भी कहते हैं। बिना कोई विशेष कार्य किए भी जीना भी व्यर्थ कहलाता है। जो मनुष्य स्वयं अपने लिए ही नहीं जीता बल्कि समाज के लिए जीता है, इसीलिए समाज के तहत हमें बहुत सारे अच्छे काम करने हैं, लेकिन समाज के अंतर्गत कभी नहीं मरेगा यदि अच्छे काम करेगा तो। ऐसा मनुष्य अमर हो जाता है। स्वयं अपने लिए खाना कमाना और जीना तो पशु का स्वभाव है, इसीलिए वो पशु कहते हैं कि पशु अपने हिस्से का जो चारा है उसे खाकर वह चले जाते हैं।
लेकिन मनुष्य जो है हमेशा अपने साथ साथ दूसरों के लिए भी जीता है, दूसरों को सहायता करता है, जो इस प्रकार जो है नाम कमाकर जो है अपनी मृत्यु जो है प्राप्त करे, ताकि पीछे जो इंसान है वह आपका नाम चिरस्मरणीय रहे। ऐसे जो काम सत्काम जो है मनुष्य को कहने के लिए कहते हैं। मनुष्यता जो है किस प्रकार होती है, इसमें मनुष्यता में क्या नहीं होना है, ये सभी विस्तृत जो अध्ययन है हमने पहले पंक्ति में किया है। दूसरा पंक्ति है, उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मनाती, उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कूजती, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्म भाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। देखिए यहाँ पर बहुत ही जो दूसरा पंक्ति है, बहुत ही अच्छे तरह से उन्होंने यहाँ पर सटीक शब्दों के द्वारा प्रयोग किया है। पहले हम इसके शब्दार्थ को जानेंगे। पहले पंक्ति में जो है लाइन में उदार, उदार यानी खुले हृदय वाला या विशाल या महान भी करते हैं। बकानती, बकानती पहले लाइन में देखिए, बकानती का अर्थ होता है वर्णन करती, ठीक है, वर्णन करती ऐसा होता है। दूसरे लाइन में देखिए वहाँ पर लिखा गया है कि धरा, धरा यानी धरती या पृथ्वी कहते हैं। उसी प्रकार तीसरे लाइन में देखिए वहाँ पर है कृतार्थ भाव, कृतार्थ भाव नहीं, दूसरे पंक्ति में देखिए, दूसरे लाइन में कृतार्थ भाव यानी धन्य होने का भाव या सौभाग्य। तीसरा लाइन में देखिए इसके शब्दार्थ हैं सजीव, सजीव का अर्थ होता है जीवित। उसी प्रकार कीर्ति, कीर्ति का, कीर्ति का अर्थ होता है यश। कूजती, इसका अर्थ होता है गूंजती, गूंजना, चारों ओर गूंजना। चौथे लाइन में देखेंगे हम यहाँ पर जो है समस्त, समस्त यानी सारी, सृष्टि यानी संसार या जगत, पूजती यानी सम्मान करती, सम्मान करना।
ठीक है, उसी प्रकार अगले हैं अखंड आत्मभाव। अखंड आत्मभाव यानी इसके सबके साथ एकता और आत्मीयता का भाव है इसमें। असीम, असीम जो है पांचवे लाइन में आप देख सकते हैं असीम, असीम यानी अनंत या विशाल कह सकते हैं। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे और जिए। इसका अर्थ यही है कि आपको यहाँ पर जो है मैथिली शरण गुप्त कहते हैं सरस्वती उसी उदार मनुष्य का गुणगान करती है। सरस्वती जो शब्दों में आप सुन सकते हैं, जिसे सरस्वती की जो कृपा हो वह जो ज्ञानी बनता है, गुणगान करती है जो इस अनंत संसार के साथ अखंड आत्मीयता रखता है। देखिए यहाँ पर संसार में आप जन्म लिया है तो आपकी मृत्यु तय है। इसके अंतराल में आपको अच्छे अच्छे सत्कर्म करने हैं ताकि संसार में अखंड आत्मीयता आपकी बने रहे। इसे इसीलिए आपको भाईचारा हो या दूसरों को मदद करना हो, ऐसी जो काम, काम है, कार्य है, वह करते रहना है। यह धरती भी उसी उदार मनुष्य को जनकर स्वयं को धन्य मानती है जो सारे संसार में अपनत्व का प्रसार करता है। तो यहाँ पर देखिए वह अपनत्व, देखिए यहाँ पर जो मनुष्य एक बार मनुष्य जाति में जन्म लेता है तो उसे अकेले नहीं रहना है, और अकेले रहने से उसे दिक्कत होती है। उसे वह जन्म लेता है और मृत्यु प्राप्त करता है। जैसे गाय जो घास चरकर पेट भरकर जाते हैं उस प्रकार हो जाएगा। मनुष्य तो उससे भी बड़ा जो है स्वभाव उसका और ज्ञानी भी है। तो यहाँ पर कहते हैं कि संसार में अपनत्व का प्रसार करता है। अपनत्व देखिए एक दूसरे से मदद करने से जो आपसी लगाव है वह बढ़ता रहेगा। उसी प्रकार उसी उदार मनुष्य का सुयश सदा सदा के लिए गूंजता रहता है और उसी उदार मनुष्य को सारी धरती के लोग पूजते हैं। देखिए एक बार मनुष्य जो है जन्म लेता है तो उसकी मृत्यु तय है, तो इसी बीच क्यों ना हम अच्छे काम करें। यहाँ पर आप एक चित्र के मुखांतर देख रहे हैं कि यहाँ पर बाढ़ आने से जो है यहाँ पर सैन्य जो है लोगों की मदद कर रही है जो बाढ़ में फंसे हुए हैं। देखिए यहाँ पर जो सैनिक जो हैं यहाँ पर मदद कर रहे हैं और कुछ लोग अन्य लोग भी यहाँ पर दूसरों की मदद कर रहे हैं। इसका मतलब यही है कि जो उनका जन्म जो है पावन हो गया। वे गरीब लोग जो डूब, डूबने से बच गए, वे आपको मदद भी कर सक, आपको दुआ देते हैं, आपको आशीर्वाद या आपके सायंकाल समय आपका नाम लेंगे। इसीलिए उदार मनुष्य को सारी धरती लोग पूजते हैं। तो आप यदि मदद करते रहेंगे तो लोग आपसे पूजेंगे, पूजा करेंगे। देखिए, जब जन्म लेते हैं तो आप ऐसे सत्कर्म करने हैं। देखिए यहाँ पर और एक दृश्य में आप देख रहे हैं कि इसमें जो सारी सृष्टि के साथ अपनत्व अनुभव करता है। देखिए, एक दूसरे को कोई वहाँ पर परिचय नहीं है, लेकिन जब एक इंसान जब दूसरे व्यक्ति का पीड़ी, पीड़ा देखकर उस व्यक्ति को मदद करता है तो वहाँ पर अपनत्व आता है। कभी-कभी वह भी किसी रूप में, किसी ना किसी रूप में मदद करता है। इसीलिए मनुष्य सारी धरती के लोग पूछते हैं, उसके साथ-साथ सारी सृष्टि के साथ अपनत्व अनुभव कराता है। तो यहाँ पर चित्र के मुखांतर आप देख सकते हैं कि लोग जो है अनुभव, देखिए जब मनुष्य जन्म लेता है और उसकी मृत्यु तय है तो मैथिली शरण गुप्त जो राष्ट्रीय कवि हैं, राष्ट्र कवि हैं, वे कहते हैं कि आपको दूसरों को सदा मदद करनी है, इससे आपको लोग पूजेंगे, पूजा करेंगे आपको, और आत्मीयता का अखंडता यहाँ पर बस बस जाएगी। जो अपनत्व, देखिए लोग जब मदद करते हैं, जब पीड़ा हो या कोई संकट में हो, तब वह लोग मदद करते हैं। जैसे आपने देखा होगा ततारो वामीरो में भी आपने जब है लोगों की पीड़ा हो या कोई समस्या हो तो ततारा जो युवक है वह मदद करने के लिए वहाँ पर आता था। मनुष्य यहाँ पर मैथिली शरण बहुत ही सटीक रूप से जो है यहाँ पर उन्होंने वर्णन किया है कि मनुष्य जो है वह समस्त सृष्टि में जन्म लिया है और यहाँ पर मनुष्य लोगों की मदद करना है। सच्चा मनुष्य वही कहलाता है जो सब मनुष्यों के लिए जीता मरता है। यहाँ पर देखिए, आपको जीता मरता देखिए मनुष्य, ये चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक दूसरे को मदद कर रहे हैं, सहायता कर रहे हैं। यदि वह इंसान जो है उस युवती को लेकर नहीं जाएगा तो केवल वह जाएगा, दूसरे जो है वहाँ पर बिना मदद के वहाँ कुछ भी हो सकता है। लेकिन इंसान जो है मनुष्यता के लिए जीता मरता है।
केवल वह अपने आप आगे निकल जा निकल कर जाता था, लेकिन वैसा नहीं। दूसरे दृश्य में भी यही देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर मनुष्य जो है इतनी बाढ़ में और गहरी गहरी होते हुए भी, पानी का गहरा होते हुए भी लोग जो है बच्चे को बच, बचाने में मदद कर रहे हैं, ताकि यहाँ पर जीता मरता है मनुष्य के लिए। देखिए, वह कह सकता था कि जो बच्चे को पकड़ा है वह व्यक्ति कह सकता था कि मैं इनको क्यों बचाऊं, लेकिन इंसान मनुष्यता ये को इतना अच्छी तरह से मैथिली शरण गुप्त ने वर्णन किया है कि मनुष्य मनुष्य के लिए जीता मरता है, वह अपने लिए जीता नहीं। इसीलिए उन्होंने प्राणी का भी उदाहरण दिया, जो गाय है अपने हिस्से की गाय को चर कर निकल जाते हैं, लेकिन मनुष्य का दायित्व ऐसा नहीं है, वह मनुष्य के लिए जीता मरता है। इसीलिए जो यहाँ पर कवि ने, मैथिली शरण गुप्त ने इस तरह फिर से मैं इस पंक्ति को वाचन करूँगा, जो उसी उदार की कथा सरस्वती बकानती, उसी उधार से धरा कृतार्थ भाव मनाती, उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कुंजती। यानी यहाँ पर जो कुंजती यानी पूजना, पूजा जो है, कीर्ति, उसकी कीर्ति जो है गूंजती रहेगी, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती है। देखिए, सृष्टि जो है पूजती है, जो अच्छे सत्कर्म करता है, दूसरों को हमेशा मदद करता है, उसे लोग याद करते हैं। तो पहले पंक्ति में वही कहा है कि जन्म लिया है तो एक ना एक दिन मरना है, तो आपको अच्छे सत्कर्म करके दूसरों की मदद, जो आप समाज में रहते हैं, सामाजिक जीवी हैं, तो मनुष्यता आप में होनी चाहिए। अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। इसीलिए मैथिली शरण गुप्त ही बहुत ही अच्छी तरह से दूसरे पंक्ति में मनुष्य मनुष्य के लिए जीता है, ना बल्कि दूसरों के लिए। मनुष्य जो है हमेशा मदद करते रहना है और यही उसका जो अच्छे गुणों में गिना जाएगा, यही जो है नैतिक मूल्य हैं, यही जो सहायता करने की जो परोपकारी जो गुण है मनुष्य के अंतर्गत मनुष्यता में होती है। ऐसी मैथिली शरण गुप्त ने इस कविता के माध्यम से दूसरे पंक्ति में यही कहने की कोशिश की है। इस तरह आज हमने मनुष्यता यानी मैनहुड या ह्यूमैनिटी कह लीजिए, इसके यह मनुष्यता जो है, यह छोटी सी व्याख्या से इसे हम व्याख्यानित नहीं कर सकते। इसके लिए गहरी अर्थ यहाँ पर जो है कह सकते हैं। मनुष्यता केवल एक बार मदद करने से नहीं, वह एक बार नहीं, उसके मन कोई दूसरा देखता है इसीलिए नहीं करना है, अपने मन से करना है, उसे मनुष्यता कहते हैं। तो लोगों को यही संदेश दे रहे हैं कि आप पाठकों को, आप सभी को यही संदेश दे रहे हैं कि ना केवल इस जन्मभूमि में आप जन्म लिया है तो आपका मरण भी जो है लिखा गया है। तो इस बीच में आप अच्छे सत्म सत्म सत्कर्म करें और अच्छे काम करें, दूसरों की हमेशा मदद करें, ताकि लोग आपको सदा पूज, पूजते रहे। अखंड आत्मीयता जो है दूसरों के प्रति वह जागेगी। उसके साथ साथ सारी सृष्टि के साथ अपना अपनत्व बढ़ेगा। आजकल मनुष्य अकेला रहने का सोच रहा है, इसीलिए वह कभी-कभी अब वह आत्म, वह मृत्यु के लिए प्राप्त हो रहा है, वह है जो अपने आप को दंडित कर रहा है। यह जब अपनत्व का अनुभव करेगा तो वह उसे सृष्टि जो है, ये जगत बहुत ही सुंदर लगेगा। इसीलिए सच्चा मनुष्य वही कहलाता है जो सब मनुष्यों के लिए जीता मरता है। इस तरह आज हमने मनुष्यता के तहत तहत मैं जो इसके कवि हैं मन मैथिली शरण गुप्त द्वारा मनुष्यता कविता में जो पहली पंक्तियों का वर्णन के साथ साथ दूसरी पंक्ति का विस्तृत आज हमने अध्ययन किया। अगले वीडियो में हम इसकी तीसरी पंक्ति का हम विवरण करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपने घर में सुरक्षित रहे और मास्क का प्रयोग जो है आप पहनते रहिए और हाथों को जो है 20 सेकेंड तक धो धोकर कहाँ भी जो चीज़ों को छूना है तो छूने के बाद 20 सेकेंड तक आपके हाथों को धोकर सुरक्षित रहे। आपका दिन मंगलमय हो और आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।